liver हमारे शरीर का मेन ऑर्गन होता है, खासकर हमारे डाइजेशन सिस्टम के लिए। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर liver होता क्या है, liver का हमारी बॉडी में क्या काम होता है, हमारा liver क्यों डैमेज होता है, अगर डैमेज होता है तो इसके क्या लक्षण दिखाई देते हैं और कैसे हम अपने liver को बहुत जल्दी से ठीक कर सकते हैं। ये सारी बातें मैं आपको इस छोटे से वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। सो दोस्तों, अगर आपको भी liver से संबंधित कोई भी समस्या है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक लगातार ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आखिर liver होता क्या है। दोस्तों, liver हमारे मानव शरीर का सबसे बड़ा दूसरा अंग होता है। सबसे पहला जो बड़ा अंग होता है वो होती है हमारी स्किन, और सबसे बड़ा दूसरा अंग जो होता है वो होता है हमारा liver. Liver हमारी पसलियों के नीचे राइट साइड पर प्रेजेंट रहता है और इसे हम पसलियों की वजह से ऊपर से टच नहीं कर सकते। अगर रियलिटी में इसे टच किया जाए तो ये रबड़ जैसा गुदगुदा सा फील होता है। दोस्तों, liver का हमारी बॉडी में डाइजेशन का मेन काम होता है। अगर हमारा liver बेकार हो जाए या डैमेज हो जाए तो हमारा डाइजेशन बिल्कुल बेकार है, हमको बहुत सारे डिजीज क्रिएट होने लग जाती हैं। तो दोस्तों, liver ही हमारी बॉडी का एक ऐसा पार्ट है जो सत्तर प्रतिशत डैमेज होने के बाद भी अपना काम प्रॉपर रखता है, अपना काम बंद नहीं करता। और सत्तर प्रतिशत से जब ज़्यादा डैमेज होता है तब ये कुछ लक्षण शो करता है और अपना काम स्लो करता है। तो दोस्तों, liver हमारी बॉडी का एक ऐसा ऑर्गन भी है जो ऑटोमेटिकली अपने आप को रिकवर करता रहता है। बिना दवाई के भी हमारा liver अपने आप ठीक हो सकता है। ये हमारे liver की ही पावर होती है और कोई दूसरा अंग ऐसा नहीं है जो अपने आप बिना मेडिसिन लिए और ठीक हो सके। तो दोस्तों, हमारा liver थ्री स्टेज में डैमेज होता है, स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री। हमारा liver फर्स्ट स्टेज में कोई साइन सिम्टम्स, कोई लक्षण शो नहीं करता। जैसे ही सेकंड स्टेज में एंटर करता है तो हमको कुछ लक्षण इस प्रकार दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि एसिडिटी की प्रॉब्लम है, उल्टी आना, जी मिचलाना, भूख की कमी होना, खाना शरीर को न लगना, वीकनेस महसूस होना, हल्का पेट दर्द रहना, लूज मोशन होना, ये सारी प्रॉब्लम्स हमको सेकंड स्टेज में शो होने लगती हैं। जैसे ही हमारा liver थर्ड स्टेज में एंटर करता है तो हमको कुछ इस तरह की डिजीज़ क्रिएट होने लगती हैं, जैसे कि डायबिटीज़ है, थायराइड है, जॉइंट पेन है, ओबेसिटी है, मोटापा, जॉइंटिस है, पीलिया, हमको लूज मोशन के साथ ब्लड आने लगता है, हमारी नाभि बाहर आने लगती है, हमको हाई या लो बीपी की प्रॉब्लम रह सकती है, इरेक्टाइल डिसफंक्शंस की प्रॉब्लम हो सकती है, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, liver सिरोसिस है। सो गाइज, अगर आपको इनमें से कोई भी साइन सिम्टम्स शो होता है तो आप कुछ जांचें करा सकते हैं, जैसे कि फाइब्रोस्कैन है, एलएफटी है, आरएफटी है, सीबीसी है, यूएसजी है। इनको करा के हम पता कर सकते हैं कि हमारा liver कितने परसेंट तक डैमेज हो रहा है, इसमें क्या कमी आ रही है और अपने liver को बहुत जल्द से ट्रीट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, liver की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हम घर पर ही ठीक कर सकते हैं कुछ हर्ब्स के थ्रू, कुछ जड़ी बूटियों का यूज़ करके हम अपने liver को बहुत जल्दी से ठीक भी कर सकते हैं। जैसे कि व्हीट ग्रास, व्हीट ग्रास का जूस हम सुबह शाम लेकर अपने liver को बहुत जल्दी से ठीक कर सकते हैं। सेकंड है त्रिफला चूर्ण। त्रिफला चूर्ण आधा आधा चम्मच सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ लिया जाए तो इससे भी हमारा liver बहुत जल्दी से ठीक हो जाता है, स्वस्थ हो जाता है। नेक्स्ट है लिव फिफ्टी टू डी एस टैबलेट। इसको भी हम सुबह शाम यूज करके अपने liver को बहुत जल्दी से स्वस्थ कर सकते हैं। नेक्स्ट है यूडी लिव टैबलेट डेढ़ सौ एम जी या तीन सौ एम जी, इसे भी हम सुबह शाम यूज करके अपने liver को बहुत जल्दी से ठीक कर सकते हैं। हाँ, बट ये सारी हर्ब्स या टैबलेट्स आयुर्वेदिक या एलोपैथिक कोई भी मेडिसिन यूज करें तो अपने फैमिली डॉक्टर से ज़रूर एडवाइस लें। बिना अपने डॉक्टर की एडवाइस के कोई भी मेडिसिन यूज ना करें, क्योंकि हर एक कंडीशन में हर एक मेडिसिन यूज नहीं की जाती, इसलिए अपने फैमिली डॉक्टर की एडवाइस लेना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। सो गाइस, आज का वीडियो यहीं तक। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो या इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ, अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को Subscribe कर दीजिए और साइड में जो बेल आइकन है इसे ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि इस चैनल पर आने वाले हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। So thank you so much.